येशु ही वो सत्य है जो मनुष्य को स्वतंत्र कर सकता है। यूहन्ना आठ इक्कीस। यीशु ने फिर उनसे कहा, मैं जाता हूँ और तुम मुझे ढूंढोगे और अपने पाप में मरोगे। जहाँ मैं जाता हूँ, वहाँ तुम नहीं आ सकते। यीशु के क्रूस पर जाने का समय निकट था, जिसके बाद वो वापस स्वर्ग जाने वाला था, उसका स्वर्गारोहण होने वाला था शरीर में। यीशु उन अविश्वासी यहूदियों को कह रहा था कि अभी तो वो उनके सामने शरीर में मौजूद है, इसलिए वे खुले मन से उसके पास आकर उससे सच जान सकते थे। बाद में तो वो स्वर्ग चला जाएगा तो उनको फिर ऐसा अवसर नहीं मिलेगा कि सीधे उसके मुख से सत्य को जाने, और तब वे अपने पाप में ही मर जाएँगे। कौन सा पाप? यूनानी भाषा में यहाँ पाप एक वचन में है, मतलब सिंगुलर, मतलब एक पाप। तो कौन सा है वो पाप? वो है अविश्वास का पाप, जैसा आगे यूहन्ना सोलह नौ में यीशु ने कहा। मतलब जो मनुष्य अपने अविश्वास में ही मर जाता है, अर्थात जो कभी यीशु को अपना उद्धारकर्ता स्वीकार नहीं करता, वो वहाँ नहीं जा सकता जहाँ यीशु गया है, अर्थात स्वर्ग में। फरीसी और सरदार अपने इसी पाप में जीते थे, मतलब अविश्वास में। आज जो मनुष्य अपने धर्म में ही उलझा हुआ है, वो भी अविश्वास में ही जी रहा है, क्योंकि उसका जो भी विश्वास है वो सत्य पर आधारित नहीं है। आज बहुत से चर्चों में मसीहत भी केवल एक धर्म बनकर रह गई है। तो ऐसे मनुष्य किसी न किसी धर्म में तो हैं, लेकिन सच्चे परमेश्वर से दूर है। वे मृत्यु के पश्चात स्वर्ग नहीं पहुँच सकते। बाईस। इस पर यहूदियों ने कहा, क्या वह अपने आप को मार डालेगा, मतलब सुइसाइड, आत्महत्या कर लेगा, जो कहता है कि जहाँ मैं जाता हूँ वहाँ तुम नहीं आ सकते? अब यहूदियों का यह कथन, क्या वह अपने आप को मार डालेगा, ये एक तरह से भविष्यवाणी सिद्ध हुई। हालाँकि यीशु ने खुद को मार नहीं डाला था, बल्कि उसने अपना प्राण स्वयं दे दिया था बलिदान के रूप में, ताकि मानव जाति के पापों का दंड भुगता जा सके। जहाँ मैं जाता हूँ वहाँ तुम नहीं आ सकते। यहूदी इस बात का अर्थ नहीं समझ पा रहे थे। पिछली बार उन्होंने सोचा था कि शायद यीशु अन्य जातियों के देश जाकर प्रचार करेगा जहाँ यहूदी नहीं जाना चाहते थे। वैसे उनकी यह बात भी एक भविष्यवाणी ही निकली, क्योंकि पवित्र आत्मा के माध्यम से यीशु के शिष्यों ने यीशु का प्रचार अन्य जातियों के देश में भी किया।
लेकिन यीशु वास्तव में यह कह रहा था कि अगर तुम अपने अविश्वास में मरे तो तुम स्वर्ग नहीं पहुँच सकते। और यही सबसे बड़ा सच है, जिसकी ओर मनुष्य का ध्यान नहीं जाता, क्योंकि वो मृत्यु के पार के जीवन के विषय में सोचना ही नहीं चाहता। तेईस। यीशु ने उनसे कहा, तुम नीचे के हो, मैं ऊपर का हूँ। तुम संसार के हो, मैं संसार का नहीं। मैं समझता हूँ कि यीशु का यह कथन ही यीशु को सभी धर्म गुरुओं से अलग खड़ा कर देता है। तुम नीचे के हो, मैं ऊपर का हूँ। तुम संसार के हो, मैं संसार का नहीं। क्या यीशु ऐसा अपने अहंकार में कह रहा था? नहीं, वो तो सच कह रहा था। यीशु के अलावा आज तक किसी ने नहीं कहा कि मैं ऊपर का हूँ, मैं संसार का नहीं। ऐसी बात या तो कोई सिरफिरा कह सकता है, या फिर वो जो वास्तव में स्वर्ग का हो और स्वर्ग से ही उतरा हो। अब यीशु के अलावा कोई स्वर्ग से उतरा ही नहीं है, तो फिर कोई भी ऐसा दावा कर भी कैसे सकता है? अगर आप ये संदेश पूरा देखना चाहते हैं तो आप इसे हमारे website Hindi Bible study dot com पर देख सकते हैं। यह वीडियो हमारे अप्रैल के वीडियोस में अपलोड किया हुआ है, तो जिनके पैकेज में भी अप्रैल का महीना है उनको ये वीडियो उनके माय अकाउंट में अप्रैल के वीडियोस में मिल जाएगा। अगर आप हमारे वीडियो फोन पर देख रहे हैं तो अच्छी स्पीड के लिए कृपया गूगल क्रोम या मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर इस्तेमाल करें। तो इनको डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर में जाएं और ऊपर गूगल क्रोम टाइप करें, फिर आप गूगल क्रोम ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये एकदम फ्री है। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स टाइप करें, फिर आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये भी एकदम फ्री है। इसके बाद आप गूगल क्रोम ब्राउजर को क्लिक करके उसे खोलें और उसमें Hindi Bible study dot com type करें, मतलब पूरा Hindi Bible study dot com एक साथ बिना किसी गैप के। तब हमारा वेबसाइट गूगल क्रोम में खुल जाएगा और आपके वीडियोस अच्छे से चलेंगे। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर भी क्लिक कर सकते हैं और उसमें भी बिना गैप के Hindi Bible study dot com type कर सकते हैं। उसमें भी हमारे वीडियोस बिल्कुल आराम से चलेंगे। इसके अलावा अगर आप चाहें तो बेहतर स्पीड के लिए आप वीडियो के नीचे बने प्ले बार पर सेटिंग्स का चिन्ह दबाकर 240p, 240p सेलेक्ट कर सकते हैं, जिससे आपका बहुत ही कम डेटा खर्च होगा। 240 सेलेक्ट करने के बाद आप वीडियो के बाहर कहीं भी क्लिक कर दीजिए, फिर वीडियो को पीछे ले जाकर शुरू से देखिए।